वेल्कम टू राइंग्लेश लानिंग अकदेमी आजी माय आशाम हायर सेकेंडे एडुकेशन काउंसील काउंसीलर जी बला के क्लास 12 बर स्टूटें रसे हायर सेकेंडे सेगेंडे रहत पाँ तो नोकोल भावे एंग्लेश जी सब्जेक्ट और उप्रोत क्या बेटाओ इंपोर्टेंट क्रेशन लोई आई शुद्धा लास्ट लेशन नमर पाट्ट उप्रोत आगुत मोई लास्ट लेशन और धूटा पार्ट आलोसना कोई शिलू आजी होल पाट नमर थ्री धूटापार्टोत मोईось पार्ट पाट्ट बुझाई दीशिलू अरो अखमियाद बुजय दिशलो अर अंडुपाटोत केबा टाओ 23 टमन क्वेशिनेंचे मना एक खुबी इंपोर्टेंट क्वेशिनेंचे एडिशनल इंपोर्टेंट क्वेशिनेंचे आलोशना कोई शलो कुनो बाई जोदि हे केटा खुश्यन सोवानाए बा आगर वीडियो दुटे सोवानाए एडिश्यक्रिप्शन ओत लिंक देया था कि बो लिंकोर ते क्लीक ओडिए वीडियो दुटे सागो परे करन तात कोबे इंपोर्टेंट क्वेशिन दिया शै आखर कि चु एबला क्व पीसे ओत भार मघस्तो करा पीसे ओत कुनो टेंशोन नाता की बो यह पड़ा एक पड़ा हुगभी होए ए लेशनर पड़ा क्वेशनेंचे कबन पापी पाबो तो बला में आरंब करू आजेर बीडियो टू आजेर बीडियो टू हबो दल्लस्ट लेशनर पार्ट थ्री तो आगर बीडियो टू है ट्वेंटी थ्री लोई क्या अलोसना कोई शीलू आजे ट्वेंटी प्रो परहा अलोसना कोईम ट्वेंटी पोर नंबर ट्वेंटी पोर एसे वाट इस द्वेट फोल्ट वीट एलसे से लसे नमर्स युक्त दिस्टिक का से है दिस्टिक कोई आटाए तो कोई धाउर फोल्ट मनें दोख तो की या तो डिस्टिक मनें ही डिस्टिक और मनुवर कथा बई इसे ही डिस्टिक और मनुवर अटाई तो कोई डांग और फॉल्ट मनें दोख की दोख नज्स्टिक और मनुवरक अगर कोसीीड तो यह यालो मन。 आसे बताली की से अलिस्टिक और मनौने बहनी। एलसे सर मनुहर दांगर भुल्टु किया सिल, बा दांगर दुख्टु किया सिल तो answer वो, according to M. Hamil, the people of L.C. did not learn thing in time M. Hamil ओर मोते एलसे सर मनुहर खिनिये, हमाय मोते कुनो भुस्थू कराना, बा नो करे, बा कराना सिल दे पुट अप दिया लांगर दो ने निक्स दे की फीजद ना खनार बाबे, यह तो ढगल गया सिल, थिछ फीजद ना खनार भाबे था ये? 26th daya say what did mhamel do when he wanted to go for fishing answer when the teacher mhamel wanted to go for fishing he just gave the students a holiday next question is what are frances parents more interested in france or magdao taak kiyo uprat interest to be shi di shil manai guruto to be shi di shil answer frances parents are more interested in putting him to work on a farm or at the mills frances are magdao taak ke kikuri shil tiong tiong no eta farmot naibak milot kaamkara uprat ki guru to be shi di shil praafna koi baute hain next question loya isu 28 number 28 to daya say what did the teacher m or mhamel what did the teacher o taak ke ba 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 naiba students do instead of learning एम हमेल नमर जीजन हीखोग है है हीखोग जोने केटियो बार केटिया बार सत्रो सत्री होकलोग हीखो आर पुरिबोटे की कुरिबो कोई सिल एंसर उबो वह देशर एम हमेल समताइम आच्ट दा इस्टुडेंस तो वाटर दा फ्लावर्वर से इन दा गड़न इंस्ट आप लारिंग एम हमेल नमर जीज़न हीखोग सिल त्याओ की कुरिबोटे नेक्स्ट क्वेशन ले आईशू, नेक्स्ट क्वेशन दिया से 29, 29 दिया से how are the parents responsible for their children's inability to learn? नेक्स्ट क्वेशन दिया से how are the parents responsible for their children's inability, यो तर लोरस्वाली होकलर जी अक्खमता बा अदक्खता to learn, हिक्खर जी तो अदक्खता, मने माक्दुता होकले, हियो तर लोरास्वाली हो, मने, नीहिकार नीहिकार बावे के ने कोई डाइया से माग देवता कोखले ही हो तो लोड़ास वाली जितु मने जने तोर ही की बोलागे तेने तोर नी ही कर भाबे क्यों दाईया से तो एंसर दो The parents are more anxious to earn money by putting the children to work on a farm or at the meals instead of their learning तो parents खकले की कुड़ी सिल, MacDoota की कुड़ी सिल, Laura Scala. MacDoota की कुड़ी सिल, ही ओना लोड़ास वाली हो लोक कुने ता फार्मोत नाई बा, मिलोत की कुड़ी सिल, काम करार उपरोत की दिसल? गुरु तो दिशिल बा काम करार किया सिल अग्रोई या सिल जाते अलोब बेशी टोका उपर जन करिए ओप रहे तो की कोडिशिल दा पेरेंट्स एर मोर एंग्शस तो आर्न मनी बाइपुटिंग दा शिल्डेन टु वार्क अने फार्म और अड़ दा मिल्स इंस्टिट अफ लार्निंग मने माध्दू ता कोकले की कोडिशिल हियों तो लोडास्वालिक या हिकवार पुरिबोर्ते हियों मने टोका उपरजन करा उपरत ना कुने टा फार्मत नाइबा मिलोत हियों तो लोडास्वालिक खटु आई बाकामत लोगाई दी टोका उपरजन करा उपरत की गुर्तु टु बेशिदी सिर्टु दा पेरेंट्स एर रिस्पोंसिबल फोर देर चिल्डेन्स इने बाह इकार ओद खोतर वाबे क्योंत किया शिल दाई शिल्डेंस्ट नेक्स्ट कुछिन लाइशु फट्टी नंबर फट्टी नंबर दिया से वाई दी थे एम हमेल ब्लेम हिमसेल्प टु एम हमेले क्यो निजो के दाई कोई शिल्ड़ास्वाली होकल भालदोरे नीहिकार बाबे, त्याओं क्यो दाई बुली कुई इसेल, why did M Hamill blame himself to M Hamill क्यो निजों के दाई बुली कुई इसेल, the answer हो, M Hamill sometimes asked the students to water the flowers in the garden instead of learning, M Hamill क्यो ऐसेल, माझुंँ माझे, लोरास्वालिक ही कोई बागी साथ पानी दिबो कोई सिल बागी साथ पानी दिबो कोई सिल लोरास्वाल निही कर बाबे फाल्द रहे निही कर बाबे निही कर बाबे नेक्स्ट कोईशन ले एसु थर्टी नमबर 31, 31 ले एसु कोवे इंपोर्टेन कोईशन, 31 और कोईशन तु दिया से, या तो मने कोईशन तु अनु को और और दिधा के फस्ट कोईशन, वट वस एम हमिल्स अपिनियोन अव दा फ्रांस लेंगवेस एम हमेल और फ्रांस लेंग्वेश फराशी भाका हम पोर के मता मत किया अशिल next question what according to एम हमेल मने एम हमेल और मते what are the qualities of their फ्रांस लेंग्वेश फराशी भाकार हीओ तर फराशी भाकार की की qualities अशिल गून अशिल next question how नाइबा what how धी कुर्शन डू था अबरे नाइबा what धी कुर्शन डू था गीवाबरे how नाइबा what did एम हमेल से about the फ्रांस लेंग्वेश बने फराशी भाकार केनो को आप बुली एम हमेले कोई से नाइबा फराशी भाकार के बुली एम हमेले कोई से next Queshain राईशू, How did M Hamill praise the France language? M Hamill केने कोई, पराशी भाकर की कुरी सिल, praise कुरी सिल, मने प्रोहांखा कुरी सिल, तो एक Queshain टू, सारी पास दरोने थाकिवा परे, कोभी important question मज़ मज़ आई ठाके, Answer of both, According to M Hamill, M Hamill or Mote, the France language was the most beautiful language in the world, M Hamill or Mote, पराशी भाकर तू असिल, पितियर वित्रो, तहां आटाई तो कोई, दुनिया भाकर, For him, त्याओर भाभे, France was the clearest, त्याओर भाभे, पराशी भाकर तू असिल, clearest, मने इस पोस्टो, and the most logical language, अरू, खुबे जुक्ती होंगो तो एटा भाखा, He also told that, त्याओं आखो कोई सिल जे, they must guard that, त्याओं आखो कोई सिल जे, हियोंटे की कुरी भा लगी भा, हे भाका तू की दीभा लगी भा, गार्ड दीभा लगी भा मने, हियोंतर माजओ, जे रखी भा लगी भा, among them हियोंतर माजओ, and never forget that, अरू, हेटुक्ती होंगो पाहरी सिल ता भिचत नएबा, पुराशी भाका, त्याओं मोते इनको सिल नएबा, एदर त्याओं की भूली सिल पुराशी भाका, पुखं का कोई सिल, Next, question लो है, त्ट्टी तू नमबर लो, ए, त्ट्टी तू नमबर लो ए, त्ट्टी तू नमबर लो दिया से, How did France find the grammar lesson so easy? France ए, grammar पात्टू इमान होस बुली कियो पाई सिल, Answer, France listened to the grammar lesson very carefully that day, हेदना कोन France ए, grammar पात्टू हुबे इ, मोनोजोगरे हुनी सिल, France listened to, मने मोनोजोगरे हुना, the grammar lesson मने ग्रामर पात्टू very carefully बोर मोनोजोगरे that day, हेदना कोन, हेदना कोन France की grammar पात्टू बोर मोनोजोगरे हुनी सिल, The teacher M. Hamel explained everything with so much patience, अरो हेदना कोन हिखोग जोन, M. Hamel नमबर हिखोग जोन की कोई सिल, Explain everything, Pouti-pottec, तो बुष्थो की कोई सिल, बैकखा कोई सिल, with so much patience, मने, बो धुजोजोः होई सिल, तो हेदना कोन की कोई सिल, M. Hamel, नमबर जोन हिखोग जोन, हेदना कोन हिखोग जोने grammar पुछी पात्टू, तो बोस्थो बोर धुज़ोः हो क्रे की कोई सिल, अने बुजय इसल आरो फ्रांच की कुली इसल ग्रामार लेशन टू बार मनुजो गरे हे दिना अपन हुनी इसल that is why France found the grammar lesson so easy हे कावने तेव की कुली इसल ग्रामार बार बार होज बुली बाइस next question ले है इसल next question 33 what was M. Hummel's advice on one's only English कारो बार नीजर भाखा हम पर के M. Hummel और मता मत किया से M. Hummel advised the students to guard their own language and not to forget that M. Hummel advised the students to guard their own language amazon एक जाँ बार मने यहां था माजड जाते हरुए नाजा है की कुली इसल M. Hummel ईसल अभा मेल इसल्याँ राखा हम बने and not to forget that I am not to forget that नेक्स्ट कुछिन ले आईशू, 34, 34 दियास है, वाट डिट एम हमेल वाट तू गेव इस स्टुडेंट्स बिफोर गुएंग अवेई, वाट डिट एम हमेल वाट तू गीव इस स्टुडेंट्स एम हमेले तार 77 ट्री अकलों की दिवो बिशरी सिल एंशर, before going away गुशी जोर आगोते M. Hamil wanted to give his students M. Hamil तर 77 हो दिबो बिशरी सिल all he knew त्याओ जिखिनी जानी सिल आटेखिनी बुस्तू and to put that all into याद आवा नहोबो दियार होबो into their heads at one stock तो की कोई सिल before going away मने गुशी जोर आगोते M. Hamil wanted to give his students all he knew M. Hamil तर 77 हो जिखिनी जाने आटेखिनी की कोई विशरी सिल दिजावा विशरी सिल and to put that all आवा अगोलो खिनी दिबो लोई into their heads मने की कोई तर मुर अर भित्रो at one stock मने एको बोते अने M. Hamil गुशी जोर आगोते school area गुशी जोर आगोते त्याओ जिखिनी जानी सिल आटाई खिनी त्याओ की कोई सिल दिजावा विशरी सिल आरो हेखिनी बोस्तो हिवातर मुरोत एक कोबोते जन एक एटा आघात कोई यह हिवातर मुरोत आटाई खिनी बोस्तो हमाई दी त्याओ की कोई बो इसको लेरी गुशी जाओ तो यह यह सिल आजेर वीडियो टो आजेर वीडियो टो मुआ एक एटा कोई सिल अलशना कोई लू एके टो खोबेई इंपर्टन क्वेशनेंचर ये फिचर वीडियो तो मौए बाकी एडिशुनाल केटेवन क्वेशनेंचर दीम और टेक्शुल जीखनी क्वेशनेंचर असे हेखनी दीम और ये रू पूर्यो एलेशनो प्रहा फाइप मार्क्स तो एटा वा बोट क्वेशन तो तिनी चरीट आमान बोट कोशें दीम तो तार बापे वीडियो विला के रेगुलर साइट एकी बो तो वीजो तेटा वीडियो द लॉग परकोती शुरूतरे आजी देट वीडियो दो याते हुए हमपतो पुरिशो धन्यवाद